पिक कंखा धन्यवाद चेर्मन साफ सबसे पहले तो मैं सबसे पहले तो मैं अपना धन्यवाद सुनिया जी को कॉंग्रेस प्रेजिडेंट को और कॉंग्रेस पार्टी को देना चाहता हूँ कि उन्होंने मद्यप्रदेश से कश्मीरी पंडित को राजसरभा में भेजा शायद आज पूरे पार्लिमंट में मैं एक ही कश्मीरी पंडित हूँ और इसके लिए मैं कॉंग्रेस पार्टी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कई साल पहले कई कई जेनरेशन पहले हमारा परिवार उत्तरप्रदेश आया फिर मद्यप्रदेश गया मगर हम लोग में आज भी कश्मीरी का कश्मीरियत का दिल है जब कभी भी कश्मीर में कोई आपता आती है कोई घटना होती है सबसे पहले हम लोग ही कश्मीर पहुँचते है जिस दिन उर्री में अर्थक्वेक आया था मैं स्वयम रोट्री क्लब के डेलेगेशन के साथ लाखों रुपए की सामगरी लेके गया था आज भी मेरे जवलंत संपर्ग हैं कश्मीर में और मेरा ये उपिनियन है कि कश्मीर में There is no communalism, there is separatism. सच्चाई तो यह है कि कश्मीर के लोग पंडितों की बहुत इज़त करते हैं. कर पंडितों को बहुत इज़त से देखते हैं. पंडितों को उन्होंने उस मग बचाया भी है. सच्चाई तो यह है कि पंडित वहाँ टीचर था, शिक्षक था. वो बच्चों को पढ़ाता था, हर मजब के बच्चों को पढ़ाता था. यह कहीं न कहीं पाकिस्तान की शाजिश्थी, कि पंडितों को वहाँ से बहार करो, तब उनका यह movement कहीं न कहीं effective होगा. यह सच्चाई है, कि हर पंडित कश्मीर वापस जाना चाहता है, वो उसकी भूमी है, वो वहाँ रहना चाहता है, अपने भाईयों के साथ रहना चाहता है, और उनके दुख में शामल होना चाहता है. जब हमारे बच्चों को, बेहनों को इस वक्त पीड़ा है, जब वहाँ पर वहाँ पर इतने लोग जखनी हुए, इतने लोग मरे, आप मानेगे नहीं, हर पंडित उत्ता ही दुखी है, जितना कि कोई कश्मीरी या कोई देश्वासी दुखी होगा. मगर हमको ये महसूस हुआ, कि कहीं ना कहीं, ये देश हमारे हिट को भूल गया, कि पंडित भी कहीं थे कश्मीर के, जो कश्मीर में रहना चाहते हैं, और कश्मीर की तरक्की के साथ, के साथ, वान टुबी पार्ट अड़ प्रोग्रस अफ कश्मीर. अभी आठ दस दिन पूर, एक मेन एक मेने पहले, मैं अपने पत्नी के साथ कश्मीर गया. जब मैं एरपोर्ट पे उतरा, तो वहाँ श्री नगर के एस्पी ने बोला कि आप MP हैं, तो मैं आपको सिक्यूरिटी देना चाहूँगा. मैं नहीं, मुझे कोई सिक्यूरिटी की ज़रुवत नहीं है. मैं और मेरे पत्नी पूरे कश्मीर में घुमें. यह वहाँ बेस्ट सीजन फोर कश्मीर. धाबों में जाके खाना खाते थे, लोगों से बात करते थे, अपना परिश्या देते थे, हर व्यक्टी हम लोगों का स्वागत करता था. कश्मीर, कश्मीरी लोगों ने हमारे लिए एक दिन शाम को बहुत अच्छा शानदार प्रोग्राम किया, कल्चरल इवनिंग. और उस कल्चरल इवनिंग में, जो सूफी सिंगर था, वो कश्मीर की एक्ता और भारत की एक्ता के बारे में प्रस्तुती कर रहा था. और उसके साथ जो मुजिशन्स थे उस दिन, आप यकिन नहीं करेंगे, वो कौन थे? वो स्टोन पेल्टेस थे, जिनको एक प्रकार से ट्रेनिंग दे कि मुजिशन्स बनाया गया. एक क्रेट करना है इस देश में और कहीं न कहीं उन कश्मीरियों को इज़त और समान के साथ इस देश में रखना है. एक मेरा मित्र है कश्मीरी पंडित, अमित माचू, उसके दादा जी की ऐसेसिनेशन हुआ था 1992 में, बड़ उस परिवार ने कश्मीर नहीं छोड़ा. वो उसने एक फैक्टरी पुट अब की है कश्मीर में, जहां कम से कम वो 300 लोगों को नौकरी देता है. हर मजब के. और उसमें 50% महिला हैं. और वो उसने कश्मीर में, यह पंडित है, एंबिलिन्स सर्विस टार्ट की है, पिछले एक साल से. तीन हजार लोगों की वो सेवा कर चुका है थ्रूद एंबिलिन्स. और इस एक मेंने में, कम से कम 1500 से दो हजार लोगों को उस एंबिलिन्स सर्विस के मादिम से free of charge hospital सक्पाचाय गया. तो कही ना कहीं, कश्मीरी पंडित एक बहुती महत्पूर्ण भाग है, एक बहुती महत्पूर्ण अंग है कश्मीर का. और आप यह देखिए, कि जिस दिन से कश्मीरी पंडित कश्मीर से बहार निकला है, उस दिन सही हमारे लोगों की वहाँ परिशानिया स्टार्ट हुई है कहीं ना कहीं इस पूरे परिशानिय का एक आंसर कश्मीरी पंडितों का वापस आना भी है डॉक्टर मनोहन सिंग जी जब प्राइम मिनिस्टर थे आज भी हमको लोग बताते हैं इनके जो इनिशेटिव हुए और कश्मीरी पंडितों को जो वापस भेजा गया उनके लिए अकॉमडेशन क्रेट की गई उससे बहुत कुछ बहुत कुछ चीजें इंप्रूव हुई मगर यह चीज को आगे आपको और बढ़ाना है जो जो कश्मीरी पंडित और इवन दूसरे कश्मीरी जो कश्मीर के बहार हैं दे वांट तो कम और कश्मीर, दे वांट तो कम और कश्मीर, आप आप पॉलिसी बनाइए मैं राजनाज सिंग जी को अपने सेजेशन्स दूँगा जो मेरे कश्मीरी फ्रेंड रे दिये हैं कि हाव कश्मीर कें प्रॉस्पर विद अफ आल थ्री रिजिन्स और अल दे कश्मीरी जो लोग कश्मीर में अच्छा काम कर रहे हैं हम इत्वांचू जैसे उनको रेकिगनाईज करना है सुसाइटे के अच्छे लोगों को आपको सम्मान देना है अगर हम यह सब करेंगे तो हो सकता है कि कश्मीर का कोई ना कोई एक सोशल पोलिटिकल आंसर आएगा security forces have to be there, इसमे कोई डाउट नहीं है security forces have to be supported, इसमे कोई डाउट नहीं है security forces have to fight the terrorists, इसमे कोई डाउट नहीं है मगर security forces are not the answer for Kashmir the answer for Kashmir will come from the people of Kashmir मैं आपको आज यह भी पताना चाहूँगा हम तो मध्यपरदेश में है और आप देखें how well Kashmiris have integrated in all parts of India जबलपूर में आप मध्यपरदेश मुश्किल से 50 family होंगी सब पढ़े लिखे हैं, सब संपन हैं, सब अच्छे से काम कर रहे हैं देशभक्त हैं, तो कहीं न कहीं हम को इन सब देशभक्तों को एक साथ इकटा करके एक अच्छा महौल कश्मीर में बनाना है जिसमें हमको all stakeholders, including कश्मीरी पंडित्स को भी के बारे में सोचना हैं, और कहीं न कहीं हमको ये भी देखना है कि कश्मीर पहले भी हमारा आंग ने था, आज भी हमारा आंग है और आगे भी रहेगा थैंक यू, जैहिंद